So guys finally Poco F6 से BGMI में 90 FPS remove कर दिया है। जी हाँ, 90 FPS remove हो गया है। वैसे आप लोगों ने तो देख ही लिया होगा, इस पर मैंने वीडियो भी बनाई थी, बट उसमें बोला था कि मे बी एक दो दिन में अपडेट आए एंड 90 FPS वापस आ जाए, because भाई BGMI के ऐसे ग्लिच चलते रहते हैं। बट इसीलिए मैंने दो दिन बाद ये वीडियो बनाई, because अभी BGMI में दो अपडेट आ चुके हैं, एक RP वाला दो MB का एंड छः MB का उससे पहले भी, बट अभी देख सकते हो सिक्सटी FPS ही है, नाइन्टी नहीं आया। सो भाई अभी थोड़ा डाउट हो रहा है। कहाँ हम 120 FPS का वेट कर रहे थे, because PUBG में 120 FPS है, बट भाई BGMI में 90 भी गया Poco F6 में। अब हालांकि केवल इसी डिवाइस के साथ ऐसा नहीं हुआ है, जस्ट लाइक मैंने वीडियो बनाई थी तो उसमें काफ़ी सारे कमेंट आए हैं कि S23 FE से भी रिमूव हुआ है एंड काफ़ी मोटो के फ़ोन्स भी हैं, एंड मेनली सबसे ज़्यादा लोग परेशान है F6 के लिए, because भाई Poco X6 Pro में अभी भी 90 FPS है एंड काफ़ी बेटर चल रहा है, बट उससे भी बेटर इसमें चलता था, बट इससे रिमूव कर दिया गया है, तो ये काफ़ी गलत बात है। बाकी F5 में, Poco F5 में भी 90 FPS ठीक से रन नहीं करता है, बट उसमें भी एक्सट्रीम प्लस आपको 90 FPS मिलता है, बट F6 से भाई हटा दिया है। भाई BGMI के नशे अकेले ही नहीं है, पोको के भी नशे हैं। बट हालांकि इसी सेम प्रोसेसर के साथ एट एस जेन थ्री के साथ रियलमी का मिलता है आपको GT6, उसमें अभी भी 90 FPS है। सो इसमें स्नैपड्रैगन की कोई गलती नहीं है, पोको की है एंड BGMI की है। अब इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है ये सारी चीज़ें मैं बताऊंगा, एंड इसका रीज़न क्यों है कि 90 FPS remove हुआ है इस डिवाइस से, ये सारी चीज़ें बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा देखना, सारी चीज़ें आपको इसको सोल्यूशन भी पता चल जाएगा एंड क्यों रिमूव हुआ है मेन रीज़न भी पता चल जाएगा। एंड गाइस काफ़ी लोग आपकी मज़े ले रहे होंगे भाई Poco F6 तो भाई रन ही नहीं करा पाता था, इसी वजह से रिमूव हुआ है। तो भाई CMF phone one में जिसमें डायमेंसिटी 7300 मिलता है, उसमें भी 120 FPS इन्होंने दे दिया है, जिसमें 60 भी सही से नहीं चलता। एंड इसी same processor Snapdragon eight S gen three जो कि Poco F6 में आता है, यही सेम प्रोसेसर के साथ Realme का GT6 आता है, उसमें अभी भी 90 FPS एकदम ही मस्त तरीके से चल रहा है। तो भाई ये स्नैपड्रैगन की कोई गलती नहीं है इसमें, इसमें BGMI का मेन इशू है एंड ओनली BGMI का नहीं है, पोको का भी है, क्योंकि प्रोसेसर तो भाई 90 FPS run easily करा रहा था। सो मेन पहले रीज़न की बात करते हैं एंड बाद में आपको इसका सोल्यूशन भी बताएंगे। तो भाई अगर आप Poco F6 पिछले कुछ दिनों से यूज़ कर रहे हो तो इसका पिछला जो अपडेट आया था 0.6 वाला, उस पर मैंने वीडियो भी बनाई थी कि भाई उसको अपडेट ना करो, ठीक है, because इसका रीज़न ये था कि उसमें BGMI में 90 FPS शो तो करता था, बट अगर आप खेलने लगो तो वो 90 से 60 दो तीन सेकंड में ही चला जाता था। बट उसका भाई सोल्यूशन था कि power saving mode on off करो तो अगेन से 90 चलता था, बट कुछ देर बाद फिर से 60 ही आ जाता था FPS अगर आप FPS meter लगा के खेलोगे। बाकी नॉर्मल यूज़र को नहीं पता चलता भाई, जो डेली ज़्यादा नहीं खेलेगा, ठीक है, जो 90 पर लगातार खेला होगा उसी को पता चलता था। बट हाँ, ये इस पर काफ़ी सारे लोगों ने वीडियो बनाई थी, तो ये इशू था। तो समझो पहले, इससे पिछले वर्जन में पोको ने ही 90 FPS एक तरीके से रिमूव किया हुआ था, इसीलिए जब इस बार BGMI का नया अपडेट आया तो इसलिए उसमें 90 FPS रिमूव हो गया। अब इससे पहले भी Poco F6 जब लॉन्च हुआ था तब BGMI में ओनली 60 FPS ही मिलते थे, बट ये जब क्रिम्सन मोड वाला अपडेट आया तो 90 आ गए एंड अगेन इस बार ये रिमूव हो गया। अब भाई जैसा कि अभी अगर आप देखोगे तो भाई इसमें भाई 0.7 वाला अपडेट आया हुआ है, जिसको मैंने ना अपडेट करने को बोला because मैं 0.2 वाले वर्जन पे हूँ एंड यही बेस्ट वर्जन है। इस पर भाई गेम एकदम 90 FPS स्मूथ भाई 80 प्लस देता है। इसका मैंने गेमिंग टेस्ट भी बना रखा है, आपको अगर देखना हो तो डिस्क्रिप्शन में सीधा जाके देख सकते हो। एकदम स्टेबल 85 के ऊपर ही इस डिवाइस में FPS देता है। बट भाई मैंने कहा अपडेट ना करो ताकि बेस्ट FPS आपको मिले एंड भाई BGMI ने कहा भाई ले तो ले 90 FPS, 90 FPS game से ही गायब कर दिए। बाकी अब बात करी जाए कि भाई क्या अपडेट से एक दो दिन में आ जाएगा, तो भाई दो दिन हो चुके हैं जैसे कि मैंने वीडियो में बोला था, एंड दो अपडेट भी आ चुके हैं एंड नया आरपी भी आ गया, नया सीजन भी आ गया। बट आप देख सकते हो कि ये अभी तक भी 90 FPS इसमें नहीं आया। अब पिछले दो महीने भी 90 नहीं आए थे, बीच में दो महीने आए फिर गायब हुआ। तो भाई चांसेस हैं टेन परसेंट ही समझो कि अब अगर 90 आए तो 120 के साथ आएगा, बट लगता है मेरे को कि मुश्किल है अभी आना, because भाई दो अपडेट आ चुके हैं एंड नया सीजन के साथ जो आना रहता है आता है, अब चेंजेस नहीं होंगे गेम में। बाकी इसका सोल्यूशन तो है ही है, बट हाँ लेकिन अब ये हंड्रेड परसेंट है कि जब 90 आएगा तो साथ ही साथ 120 आएगा एंड 120 भी इसमें स्मूथ ही चलेगा, because भाई विंटर्स आ गए हैं, ठंडियों में भाई फ़ोन हीट नहीं होगा तो भाई एकदम स्मूथ FPS 120 देगा। बाकी वैसे भी पबजी में स्टेबल भाई हंड्रेड प्लस FPS आपको हमेशा ही मिलते हैं, तो काफ़ी बेटर होगा FPS। बाकी अब बात करते हैं कि इसका सोल्यूशन क्या है, आप कैसे 90 ला सकते हो एंड 120 भी ला सकते हो उससे। बट हाँ मैं उतना रिकमेंड नहीं करूँगा, मैं पर्सनली नहीं भी करूँगा, मैं 60 पे खेलूँगा। बाकी काफ़ी लोग देखो स्क्रीन पर देख सकते हो, काफ़ी लोग कमेंट कर रहे हैं कि भाई मेरा 60 पे जैसे लगता है कि गेम बहुत ज़्यादा लैग हो रहा है, तो भाई मेरा भी लगता है, because अगर आप 90 FPS पे खेल लोगे एंड अगेन 60 पे आओगे तो डेफिनेटली आपको लगेगा कि आपका गेम लैग कर रहा है, ठीक है। अब इसका सॉल्यूशन क्या है, पहले तो इसी इसी की सॉल्यूशन की बात कर लेते हैं एंड अगेन जब बात करेंगे तो उसके लिए आपको भाई सेटिंग में चले जाना है, ग्राफिक्स में जाना है एंड आपको अल्ट्रा पे करके, स्मूथ अल्ट्रा पे करके दो चार टी डी एम खेलना है लगातार। उसके बाद जब आप 60 पे करोगे तब भाई ये चीज़ आपको नहीं लगेगी कि लैग कर रहा है सिक्सटी एफ पी एस। पहले 60 पे खेलता था भाई एकदम मस्त चलता था, बट 90 के बाद 60 पे आओगे तो वो लैग थोड़ा लगता ही है। बट हाँ दो चार मैच आप अल्ट्रा पे कर लेना, फोर्टी एफ पी एस पे खेल के 60 करोगे एकदम आपको लगेगा कि स्मूथ भाई गेम कितना ज़्यादा स्मूथ हो गया है, ठीक है। बाकी स्मूथ वो पहले से ही था, बट 90 के बाद थर्टी एफ पी एस कम पे खेलोगे तो वो लगता ही है। अब बात करते हैं कि आप 90 कैसे ला सकते हो। अब भाई सबसे पहले एकदम इजी मेथड की बात करते हैं कि कैसे 90 एफ पी एस आप ईजिली ला सकते हो। तो सबसे ईजी लाने का मेथड यही होता है कि भाई जी एफ एक्स टूल से आप 90 या 120 भी अनलॉक कर सकते हो, because BGMI में 120 आ गए हैं। तो काफ़ी सारे यूट्यूब पे वीडियो मिल जाएंगे जिससे आप 120 एफ पी एस या 90 एफ पी एस अनलॉक कर सकते हो जी एफ एक्स टूल से। ये बहुत पुरानी ट्रिक है, काफ़ी सालों से चली आती है BGMI में। बट हाँ ये चीज़ मैंने भाई पर्सनली भी यूज़ किया है पहले अपने पुराने फ़ोन्स में। ये उतने बढ़िया होते नहीं, बार बार जी एफ एक्स ऑन करो या कुछ भी करो।
सो एंड इससे बैन भी होता है। न्यू अपडेट में हमेशा जी एफ एक्स लगाने मेरी पुरानी मतलब दो तीन साल पहले लॉकडाउन के टाइम ही एक आईडी बैन हुई थी। ओनली जी एफ एक्स मैं यूज़ करता था, हैक वैक नहीं यूज़ करता था, बट BGMI ने बैन कर दिया एंड काफ़ी लोगों की होती है, आप सर्च करोगे तो वीडियो मिल जाएगी। तो आप अगर दूसरी आईडीज़ खेलना चाहते हो तो जी एफ एक्स लगा के खेल सकते हो, बट हाँ वो है कि आईडी बैन हो सकती है, फोर्टी परसेंट ही चांस है, हाँ लेकिन चांस है कि बैन हो भी सकती है। सो ये देख लेना। बाकी ईजिली आप वन ट्वेंटी एफ पी एस या नाइन्टी में आपको शो भी कर सकता हूँ कि काफ़ी लोगों ने किया भी है, ये देख सकते हो ईजिली भाई अल्ट्रा एक्सट्रीम वन ट्वेंटी भी आ जाता है जी एफ एक्स के बाद, एंड ये एक्सट्रीम भी आ जाता है एंड 90 एफ पी एस भी आ जाता है, कोई इशू नहीं। काफ़ी लोगों ने ग्रुप में किया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं होगी। बट हाँ बैन हो सकता है, अपनी मेन आईडी पे मत करना, बट दूसरी आईडी से कर सकते हो। अब बात करते हैं सेकंड मेथड की, आप कैसे ला सकते हो। तो जस्ट लाइक भाई उसके लिए आपको बूट लोडर अपना डिवाइस का अनलॉक करना होगा एंड उसके बाद काफ़ी सारे कस्टम रोम्स आते हैं, जैसे लाइक इसका इलाइट हाइपर ओएस एंड काफ़ी अदर्स भी लोग हैं, ये आप यूट्यूब पे सर्च कर लोगे एंड टेलीग्राम पे भी इनका एफ सिक्स का कम्युनिटी है, तो काफ़ी लोग ये चीज़ें बताते हैं कि कैसे करनी होती है। बट भाई ये सब पर्सनली मेरे को नहीं पसंद है बिकॉज हाइपर ओएस काफ़ी बेटर है एंड ये सारी चीज़ों में फ़ोन भी ब्रिक हो जाते हैं। सो आपका मन हो तो ईज़िली इसमें इंटरेस्ट हो अगर कस्टम रोम्स में, तो काफ़ी जैसे like elite hyper O S and C N वगैरह एंड काफ़ी अदर ई यू वगैरह भी आते हैं। काफ़ी बंदों ने मैंने चैट करी है, उन्होंने किया है, 90 एफ पी एस उनके में अनलॉक है। सो आपका मन हो तो कर सकते हो। बाकी मुझे भाई कस्टम रोम्स का इतना नाटक झमेला पसंद नहीं कि ये करो वो करो तो इंस्टॉल करो। बाकी बूट लोडर ही अनलॉक करना पड़ता है, बाकी इतना ईजिली होता नहीं है, काफ़ी टाइम लग जाता है उसी में। बाकी अगर आपको मन हो, बट मेरा रिकमेंडेशन तो नहीं है, पहले मैं भी करता था शुरू के टाइम में जब पुराने डिवाइसेस हो जाते थे कस्टम रोम के मज़े, बट भाई नए डिवाइस में तो मैं रिकमेंड नहीं करता ये सारी चीज़ें, बट काफ़ी सारे बंदे करते हैं। देख सकते हो कि ये ग्रुप है, आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, इसमें सारी चीज़ें अवेलेबल रहती हैं। Poco F6 के सारे रोम वगैरह बंदे उसी में करते रहते हैं। बट हाँ मेरा रिकमेंडेशन नहीं है बिकॉज भाई रिस्क ही होता है। आगे आप कर सकते हो, 90 एफ पी एस के काफ़ी सारे रोम्स अवेलेबल हैं, जैसे like E U, elite and C N वगैरह। सो जाके वहाँ पे बंदों से बात करके आप ईजिली कर सकते हो। होप आपको वीडियो पसंद आई है। बाकी सबसे बेटर जो कि मैं करूँगा वही रिकमेंड करता हूँ कि वेट करो, अपडेट आएगा। बट हाँ मेरे को लग रहा है अब भाई नेक्स्ट ही अपडेट में आएगा, बट 60 भी भाई इनफ है बंदों को मारने के लिए प्लेएबल। बट वही आप एक चीज़ करने लग, अल्ट्रा करके आप चार पाँच टी डी एम खेलना, उसके बाद जब आप एक्सट्रीम पे करोगे डेफिनेटली 60 एफ पी एस भी आपको आईफोन लेवल का ही इसमें मिलता है, एकदम कांस्टेंट 60। बाकी इस फ़ोन से रिलेटेड मैंने काफ़ी सारे वीडियोस बना रखे हैं ऑलरेडी, तो जाके चैनल पे आप चेकआउट कर सकते हो। गेमिंग टेस्ट एंड काफ़ी अदर वीडियोस भी इसके बना रखे हैं, सो जाके वॉच कर सकते हो। होप आपको वीडियो पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो कर दो लाइक एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना ऐसी और वीडियोस के लिए Poco F6 की। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सो बाय।